मज़ा आ रहा है ना आपको? मज़ा आना चाहिए बस आपको, आप लोगों को मज़ा आना चाहिए। दुनिया जिए या मरे, सुशांत का इंसाफ हो या ना हो, रिया चक्रवर्ती फ्री घूमे या कुछ भी हो, ganesh hiwarkar जंगल में रहे या ऊपर भी चला जाए, आपको मज़ा आना चाहिए। You need a entertainment. आपने बॉलीवुड बॉयकॉट किया तो Entertainment कहीं ना कहीं से तो मिलना चाहिए। बॉलीवुड खत्म हुआ तो क्या Entertainment तो चाहिए आपको, तो Entertainment लो।
भाई मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता
ganesh hiwarkar के ऊपर अटैक होता है, ganesh hiwarkar ये होता है, ganesh hiwarkar वो होता है, Entertainment लो। सुशांत का मर्डर पुलिस स्टेशन में हुआ, सुशांत का यहाँ हुआ, सुशांत का वहाँ हुआ, Entertainment लो। Entertainment चाहिए आपको, इंसाफ या किसी की तरक्की बर्दाश्त नहीं होगी आपको, Entertainment चाहिए आपको।
Control, control.
कोई बात नहीं, आपको Entertainment चाहिए, Entertainment मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलो। आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से sushant singh rajput का 13 जून को बहुत लोग रिक्वेस्ट करते हैं, वाकई में वो कौन लोग थे, क्या थे, क्या नहीं थे। थोड़ा पहले चलते हैं। ये चीज़ समझ जाओ कि sushant singh rajput एक कॉमन आदमी ज़रूर था, लेकिन जब वो प्रोग्रेस कर चुका था तो वो एक कॉमन आदमी नहीं रहा। ये एक इंडस्ट्री की एक पॉलिटिक्स है, इंडस्ट्री की क्या, इंडिया की पॉलिटिक्स है। इंडिया में जब कोई सेलिब्रिटी बनता है तो उसको अपने पीछे कोई ना कोई एक पावर रखनी पड़ती है। पैसा पावर नहीं होती, कोई पॉलिटिकल पावर या कोई दूसरी पावर। बाकी कुछ लोग अंडरवर्ल्ड की रखते हैं, कुछ पॉलिटिकल रखते हैं, कुछ लोग अपने अलग-अलग लोग रखते हैं जो बड़े-बड़े संस्थाएं चलाते हैं। क्योंकि इंडस्ट्री में जब बाला साहेब ठाकरे जिंदा थे तो बहुत लगे फिल्म इंडस्ट्री के बहुत लोगों की पावर बाला साहेब ठाकरे भी थे, तो ठीक भी था मेरे हिसाब से, क्योंकि उस टाइम सरकार ये सब थी तो उसके हिसाब से बाला साहेब ठाकरे सही थे। लेकिन सुशांत ने ऐसा कुछ किया नहीं। सुशांत पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड नहीं था। सुशांत को सिर्फ एक सोशल एक्टिविटी के हिसाब से, एक नॉर्मल इंसान की तरफ से कुछ सोशल सर्विस करनी थी, वो डोनेट कर देता था, कुछ अच्छे काम करने थे वो कर देता था, अपनी फिल्मों के ऊपर ध्यान देता था, अपनी एक्टिविटी के ऊपर ध्यान देता था, अपनी डांसिंग स्किल्स इसके ऊपर ध्यान देता था और काम करता था। वो सही भी है एक नॉर्मल इंसान के हिसाब से, लेकिन ये पॉलिटिक्स उसके दिमाग में नहीं है और इसी वजह से ये चीज़ें हुई। अब आप बोलोगे सर आपने तो चालू कर दिया वापस से चीज़ें बताना, नाम बताओ, नाम बताओ, नाम बताओ, पूरे 2 साल हो गए, आज मतलब 2 साल से ज़्यादा ही हो गए लोग।
रुको जरा, सबर करो।
नाम आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और मुझे अंदर डाल के आपको क्या मिलेगा? जंगल में तो डाल दिया आप लोगों ने, अब मैं अंदर ही जाऊंगा, क्योंकि अगर कुछ बोलूँगा तो अंदर ही जाऊंगा, फिर भी आपको बताऊंगा, रुको, क्योंकि अंदर जाने के बाद वहाँ पे लॉयर करने के लिए तो पैसे है नहीं मेरे पास। एक इंसान ने भी यहाँ पे ना, जितने भी लोग हैं, तुम लोग देख रहे हो, देखो जो छोटे छोटे अमाउंट से कुछ होना नहीं है मेरा, क्योंकि मैंने 25 लाख रुपए डाल दिए, ठीक है, मेरे सेविंग थी वो, आपके पैसे नहीं थे, मेरी सेविंग थी 17 साल से, और उस 25 लाख में से अगर सुशांत की वजह से मैंने कुछ कमाए होंगे तो वो शो करके जो कमाए होंगे सुशांत की वजह से, शोज़ करके, शोज़, सुशांत के मरने के बाद की बात नहीं कर रहा, उसके पहले जब उसके थ्रू एक दो काम जो किए उसमें मुश्किल से मुश्किल 1 लाख होंगे, वो भी सर्वाइव वर्वाइव में चले जाते हैं। 25 लाख मैंने सेविंग किए थे मेरे अपनी मेहनत से, वेडिंग शोज़, गोविंदा के, इनके उनके शोज़ करके, जो वो, वो भी चले गए। अभी काम पे भी लात मारो, पैसे पे भी लात मारो, शादी हो रही उस लड़की पे भी लात मारो, और तुम सबको और, और आप लोगों का, आप लोगों को इस कैंपेन में सपोर्ट करो, और फिर भी आप लोगों को मेरी चिंता नहीं है, बाकी सबकी चिंता है। चलो कोई बात नहीं, ये बात हमेशा याद रखना, this too will pass, this too will pass. मेरा पर्स ज़रूर फट गया है, लेकिन उस पर्स में एक चिट्ठी हमेशा रहती है मेरे माँ बाप के फ़ोटो के पीछे, क्योंकि जब भी मेरे दिमाग में ख्याल आता है सुसाइड करने का, तब मैं अपने माँ बाप का फ़ोटो देखता हूँ और उससे जैसे वो फ़ोटो निकालता हूँ उसके पीछे की वो पर्ची याद आती है। उस पर्ची पे लिखा होता है दिस टू will pass, मतलब ये भी चला जाएगा, ये भी चला जाएगा। ये मेरे गुरु ने कहा था, रजनीश ओशो। बात अलग है, रजनीश ओशो विनोद खन्ना साहब के भी गुरु है, महेश भट्ट के भी गुरु है, लेकिन कौन कैसा लेता है वो डिपेंड करता है। चलिए बात करता हूँ, आपको बात नाम बताने हैं ना, जो होगा मेरा देखेंगे आपको क्या मतलब है। एक <clears throat> जो मुझे नाम बताए गए, जो संदीप सिंह के जीजा ने बताए, अब वो कैसे बताए, बताए भाई जब आया तो बता दिए, मैं ही फंस गया इस चक्कर में। मैंने तो एक 14 जून को ही मेरे पास बहुत सारे फ़ोन आए। एक तो मैं गाली देना चाहता हूँ उन लोगों को, सुशांत के दोस्तों को, जो सुशांत के दोस्त थे जिनको फ़ोन आया, उसमें बहुत सारे नॉन लोग भी हैं, आपको मालूम है उनके दोस्त जो मीडिया में आए नहीं साले, सिर्फ वही गए, और एक आई भी थी मीडिया में, लेकिन चलो वो उन लोगों ने सालों ने मेरा नंबर दिया, उन लोगों ने सालों ने मेरा नंबर दिया कि ये सुशांत का अच्छा दोस्त है, बहुत तारीफ़ करता था उसकी, इससे पूछो ये बताएगा। मैं क्या बता लूँगा, मैं तो कम से कम 6-7 महीने 8 महीने से कनेक्शन में ही नहीं था, नंबर चेंज करके घूम रहा था। उसको समझ में आना चाहिए था नंबर मेरा देने का। मेरा नंबर उसके मोबाइल में मेल में सेव है, वो कितने भी सिम ये कर ले, सिम जिस तरह से वो मेल इंस्टॉल करेगा मोबाइल में, मेरा नंबर ऑटोमेटिक आएगा उसका। तो फिर भी नहीं। अब इसके बाद भी लोग मुझसे पूछ रहे, कि संदीप सिंह की तरफ से फिर ये एक, फिर भी मैंने 14 जून को हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट किया कि मैं नहीं आना चाहता, क्यों? क्योंकि मुझे लगा कि ये, मुझे पता था ये मर्डर ही है, लेकिन मुझे लगा कि चलो ये शायद आ, उसके छोटे मोटे लोगों ने किया होगा, उसके बाजू में रहने वाले, किसने किया क्या किया थोड़ी ना पता था उस टाइम। मैंने कहा चलो इसको इंसाफ मिल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि सुसाइड नहीं कर सकता है, मुझे पहले दिन से, वो तो पहले से पता है। तो मुझे लगा चलो ठीक है, लेकिन फिर ये संदीप का जीजा आता है और फिर वो मुझे आके बोलता है कि ऐसा ऐसा हुआ। अरे यार, फिर अब उसके बाद अब, अब मैं फंस गया, बताना तो पड़ेगा, क्योंकि नहीं बताएंगे तो अब सुशांत ने इतना सब कुछ किया था कि नहीं बताएंगे तो फिर नहीं हो सकता। फिर वेट कर रहे वेट कर रहे, क्योंकि मैंने देखा कई सारे ऐसे लोग हैं जो दिशा से कनेक्टेड थे, जो सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे थे और गायब भी हो रहे थे। बोला रुको भैया रुको, <laughs> ये बड़ा डेंजर मामला है। और उसी टाइम पे भगवान की दया हो गई कि मीडिया आ गई, वापस से मीडिया का वो चालू हो गया और फिर मीडिया ने वापस से ढूंढा मुझे, वापस से मीडिया ने कॉल किया। फिर मैं मतलब चलो आप बताएंगे। फिर पहला इंटरव्यू दिया, फिर मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रॉपर पूछ, पहले सोचा क्या करना है और कौन से चैनल पे बोलना है, ये मैंने सोचा किस तरह से करना है। लेकिन फिर अचानक अर्नब ने पूछ लिया, फिर हो गया वो। अब बताएंगे वापस से बता देता हूँ कौन है। उस इंटरव्यू में भी मैंने बोला था, आज भी मैं बोलता हूँ, एक नेता जिसका बर्थडे 13 जून को आता है, एक ड्रगिस्ट लड़का, ड्रगिस्ट एक्ट्रेस का ड्रगिस्ट लड़का भाई, ड्रगिस्ट एक्ट्रेस का ड्रगिस्ट भाई, एक न्यू कमर एक्टर जो काफ़ी सालों से कोशिश कर रहा है एक्टिंग करने का, लेकिन अभी तक करियर सेटल नहीं है। एक बिल्डर है जो फिल्म इंडस्ट्री में भी इन्वेस्ट करता है वो, और एक एक्टर है बहुत बड़े, उनका भाई। ये 5 लोग हैं। इसके साथ साथ जो छठवां आदमी था वो इनके नीचे का काम करने वाला है, कोई सेलिब्रिटी नहीं है। अब ये बात आपको बता दूं, अब कल जेल का नज़ारा भी देख लेना। अगर मैं जाता हूँ तो वहाँ पे भी आप सपोर्ट नहीं करोगे, क्योंकि जब मैं हॉस्पिटल गया, जंगल गया, पुलिस स्टेशन गया, किसी के बाप ने सपोर्ट नहीं किया। वाकई में ना, इसके मैं तो बोलता हूँ शायद मेरे बाद कोई ganesh hiwarkar बनेगा नहीं, जैसे सुशांत के बाद कोई सुशांत बनेगा नहीं, क्योंकि उसको पता लग गया, सबको समझ में आ गया कि अब कोई मतलब नहीं। ऐसे ही ganesh hiwarkar के बाद, क्योंकि उसको समझ गया ना ऐसी दुनिया है ही नहीं है, दुनिया तो बड़ी घटिया है, यहाँ बड़े घटिया लोग रहते हैं। पता है आपको, इंसान बुरा पैदा नहीं होता, इंसान के साथ जो होता है ना उसके बाद वो अच्छा ही मर जाती है। तो मेरी ये बात हमेशा याद रखना, sushant singh rajput ने जो मेरे अंदर अच्छाई पैदा की थी, वो सारी अच्छाई, सारी अच्छाई, मैं बोलूँगा सारी अच्छाई, मेरे माँ बाप की अच्छाई आज भी मेरे अंदर है, लेकिन sushant singh rajput ने जो मेरे अंदर अच्छाई पैदा की थी वो सारी अच्छाई sushant singh rajput के फ़ैन ने मेरे अंदर से ख़त्म कर दी।